हमें सीरीज की स्टार्टिंग में दिखाया गया था कि सुकुना है yuji इतादोरी की बॉडी के अंदर, लेकिन अभी करंट टाइम में वो है megumi की बॉडी के अंदर। और यही बात बहुत सारे लोगों को कंफ्यूज कर रही है कि आखिर ऐसे हुआ कैसे, क्योंकि मैं जानता हूँ कुछ लोग तो मांगा पढ़ लेते हैं और उन्हें पता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सिर्फ एनिमे देखते हैं और उन्हें नहीं पता कि megumi की बॉडी के अंदर सुकुना कैसे आया। इसीलिए आज की मैंने ये वीडियो बनाई है जिसमें मैं तुम्हें बताऊंगा sukuna yuji की बॉडी से megumi की बॉडी में कैसे गया और megumi की बॉडी में जाने के बाद yuji इतादोरी वर्सेस सुकुना की एक बैटल भी हुई, जो कि jujutsu kaisen के फैंस के लिए तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन सुकुना के लिए कुछ भी नहीं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं स्पॉइलर अलर्ट देना चाहता हूं, क्योंकि ये जितनी भी बातें मैं तुम्हें बताऊंगा ये सारी की सारी मांगा की स्टोरी है और रियल है। तो अब फालतू की बकवास बंद करते हैं और मुद्दे पे आते हैं। कहानी शुरू होती है चैप्टर 212 से, या फिर तुम इसे कर्लिंग गेम आर्क की एक छोटी सी स्टोरी भी कह सकते हो, जो कि शिबुया इंसिडेंट के बाद की आर्क है। तो हम देखते हैं megumi फुशिगुरो और उसकी बहन को, जो कि व्हील चेयर पर बैठी हुई थी। अब ये मत कहना कि इसकी बहन कहाँ से आई और ये व्हील चेयर पर क्यों है, क्योंकि jujutsu kaisen के सीजन वन में ही हमें दिखाया गया था कि megumi फुशिगुरो की एक बहन भी है जिसका नाम है सुकुमी फुशिगुरो, और हमें यह भी बताया गया था कि ये बहुत टाइम से कोमा में है। megumi की बहन megumi से बोलती है बहुत टाइम बीत गया, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अभी तक मेरे लिए टाइम आगे नहीं बढ़ा। फिर megumi अपनी बहन से बोलता है कि तुम्हें बेहोश हुए एक साल सात महीने से भी ज्यादा का समय हो चुका है। इससे उसकी बहन बोलती है कि शायद इसी कारण मैं ढंग से चल नहीं पा रही और व्हील चेयर पे बैठी हुई हूँ। और फिर megumi पूछता है अपनी बहन से कि क्या तुम्हें पता है कर्लिंग गेम के बारे में। तब उसकी बहन बोलती है हाँ मुझे पता है, और मुझे ये भी पता है कि gojo के साथ क्या हुआ है, और मुझे ये भी समझ में नहीं आया कि तुम लोग इतना खतरनाक काम क्यों करते हो। फिर megumi बोलता है कि इसकी चिंता तुम मत करो, मैं और मेरे दोस्त सब संभाल लेंगे और gojo सेंसे को भी आजाद कर लेंगे। इतना सुनकर उसकी बहन हंसने लगती है। और फिर हम अगले पैनल में देखते हैं yuji को, जो ये सोच रहा होता है बस थोड़ी देर और फिर सब ठीक हो जाएगा, और बस एंजल मेरे अंदर से सुकुना को बाहर निकाल ले और फिर ये सब gojo को प्रिज्म रिलाम से बाहर निकाल लेंगे और फिर सब कुछ डन और सुकुना खत्म। और वो ये भी सोच रहा होता है कि काश अगर वो स्टार्टिंग से ही सुकुना के फिंगर को ना खाता तो सब कुछ नॉर्मल होता। लेकिन तभी हम देखते हैं फुशिगुरो की बहन को जो बोलती है कि एक रूल ऐड करो कि कोई भी फ्रीली एंटर और एग्जिट कर सकता है कॉलोनी के बॉर्डर से। लेकिन चौंकने की बात यह थी कि ये रूल अप्रूव भी हो जाता है। और शायद तुम्हें ये पार्ट ना समझ में आए क्योंकि ये मांगा की बात है, लेकिन तुम बस ये जान लो कि ये कर्लिंग गेम आर्क है और सब लोग इसी गेम के अंदर हैं और कोई भी प्लेयर किसी भी रूल को ऐड कर सकता है सिवाय इसके कि वो फ्रीली एंटर और एग्जिट कर सकते हैं गेम से। इतना सुनने के बाद सब लोग शॉक्ड हो जाते हैं और ये सोचते हैं कि ये क्या हो गया। और फिर megumi बोलता है अपनी बहन से आखिर तू है कौन। और फिर हम देखते हैं उसकी बहन को जोर जोर से हंसते हुए और वो बोलती है तू मुझसे पूछ रहा है मैं कौन हूँ, मैं तेरी बहन हूँ। और फिर हम megumi को देखते हैं जो बहुत ही डरी हुई शक्ल के साथ अपनी बहन को देख रहा होता है और तभी उसकी बहन बोलती है कि मैं तुम्हारी बहन नहीं हूँ। इतना सुनकर megumi बोलता है
को पैसा बर्बाद बहन चोद।
इतना सुनकर megumi बोलता है आखिर क्यों तुम इतने दिन से मेरा चूतिया बना रही थी और तुमने ऐसा क्यों किया। तब हमें पता चलता है कि फुशिगुरो की बहन की बॉडी में एक योजुरू नाम की कर्स है। और देखो ये बात हम सब जानते हैं, जब कोई कर्स किसी की बॉडी में री होती है तब उस कर्स को अपनी वेसल के बारे में सब कुछ पता पड़ जाता है। और फिर हम अगले पैनल में योजुरू को देखते हैं और वो ये बोलती है कि अब मैं अपनी फर्स्ट फाइट किसके साथ करूं, मैं तुम्हें चुनती हूँ सुकुना, बाहर आओ। और इतना कहने के बाद योजुरू भाग जाती है। तभी हम एंजल को देखते हैं जो yuji के साथ खड़ी थी और वो बोलती है योजुरू का पीछा करो। और अगले सीन में हमें पता पड़ता है yuji और एंजल दोनों ही योजुरू का पीछा करते हैं, लेकिन तभी हमें एक आवाज सुनने को मिलती है, एन चेन। और फिर हम देखते हैं सुकुना वापस से yuji की बॉडी पे कंट्रोल कर लेता है। और जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता देता हूँ, ये एनचेन एक बाइंडिंग बो है जो सुकुना ने yuji के साथ सीजन वन में बनाया था, जब सुकुना ने yuji का दिल बाहर निकाल दिया था और megumi को दे दिया था। उस वक्त yuji मर गया था, लेकिन सुकुना ने उसे वापस जिंदा कर दिया और दो शर्त रखी। पहली शर्त यह थी कि वो एनचेन बोलते ही एक मिनट के लिए yuji की बॉडी को कंट्रोल करेगा और वो इस एक मिनट में yuji के आसपास के लोगों को नहीं मारेगा। और दूसरी शर्त यह थी कि yuji जिंदा होने के बाद भूल जाएगा कि ऐसा कुछ हुआ है। अब हम देखते हैं सुकुना को जो सबसे पहले एंजल को बेहोश करता है, और वो इसलिए क्योंकि इस टाइम एंजल ही उसके लिए सबसे बड़ा खतरा है। और फिर सुकुना बोलता है जो मैंने वाइंडिंग वो उस चूतिया लौंडे के साथ बनाया था उसके हिसाब से मैं किसी को भी चोट नहीं पहुंचा सकता सिवाय उसी के। और फिर सुकुना yuji इतादोरी की उंगली तोड़कर खाने लगता है और फिर बोलता है क्या ही चूतिया बालक है, वाइंडिंग वो तो लगाया लेकिन अपने आप को ही शामिल नहीं किया। और फिर हम देखते हैं उसके पीछे खड़ा megumi ये सब देखकर एक्शन में आ जाता है और अपने हैंड साइड को एक्टिवेट करता है। लेकिन megumi के टेक्निक को यूज करने से पहले ही sukuna megumi का हाथ पकड़ लेता है और तो और उसका मुंह खोलकर बोलता है याद है मैंने तुमसे बोला था कि तुम इंटरेस्टिंग हो। और इतना कहते ही sukuna yuji की फिंगर को megumi की बॉडी में डाल देता है। और फिर हमें पता पड़ता है yuji नॉर्मल हो गया और sukuna yuji की बॉडी में नहीं है। लेकिन अगले ही सीन में हम ये देखते हैं कि sukuna megumi की बॉडी के अंदर चला गया और अब वो megumi की बॉडी को कंट्रोल कर रहा है। और इतना देखने के बाद yuji की फटी की फटी रह जाती है और धीरे से बोलता है फुशिगुरो। लेकिन तभी sukuna yuji के एक पंच मारता है और वो पंच इतना ज्यादा पावरफुल था कि yuji एक बिल्डिंग तोड़ के पीछे गिरता है और तुम देख सकते हो इसके मुंह से कितना खून बह रहा है। और तो और इस अटैक को बहुत दूर से माकी जिनिन ने भी नोटिस कर लिया था। और फिर हम अगले पैनल में देखते हैं माकी yuji के पास भागती हुई आ रही है और फिर सुकुना बोलता है भले ही कोई सा भी एरा आ जाए लेकिन ये कीड़े मकोड़े हमेशा मेरे रास्ते में आते हैं। और इतना कहने के बाद सुकुना समन करता है टेन शेडो में से एक शिकेगामी को जो कि है न्यू। और तुम देख सकते हो ये कितना बड़ा है कि एक बिल्डिंग भी इसके सामने एक खंबा लग रही है और ऐसा लग रहा है जैसे एक चिड़िया उस पर बैठी हो। लेकिन फिर हम देखते हैं एंजल को जो सुकुना पर थंडर अटैक करती है, जिसे देखकर सुकुना भी एंजल की तारीफ करता है इतनी जल्दी रिकवर होने के लिए। फिर सुकुना अटैक करने ही वाला होता है लेकिन तभी एंजल एक और अटैक करती है जो कि है जैकॉब लेडर। और ये इतना पावरफुल अटैक था कि इससे सुकुना की पूरी बॉडी जल जाती है और एंजल को लगता है कि सुकुना हार गया और फिर वो बोलती है megumi को वापस करो। लेकिन तभी हम देखते हैं megumi बोलता है मैं ठीक हूँ, तुम्हारा शुक्रिया। इतना सुनकर एंजल megumi के गले लगने लगती है और तभी सुकुना अपना अटैक करता है जिससे एंजल बहुत ज्यादा इंजर्ड हो जाती है। और फिर हम अगले पैनल में देखते हैं yuji इतादोरी को जो बिल्डिंग के नीचे से सब कुछ देख रहा होता है और फिर yuji सुकुना को देखता है और sukuna yuji को।
और फिर yuji अपने एंग्री मोड में एक जंप करता है और तुम देख सकते हो इसने कितनी ऊंची छलांग लगाई है और छलांग लगाने के बाद इस बिल्डिंग का क्या हाल हो गया। फिर yuji अटैक करता है sukuna पर, लेकिन sukuna इस अटैक को बड़ी आसानी से रोक लेता है। लेकिन तभी एक बिल्डिंग इन दोनों के ऊपर गिर जाती है, जिससे sukuna तो बच के निकल जाता है मगर yuji उसके नीचे दबा रह जाता है। तब हम देखते हैं sukuna को ये सोचते हुए कि इस बंदे के पास इतनी पावर कहाँ से आई। लेकिन तभी yuji बिल्डिंग से निकलता है और sukuna पर अटैक करता है। लेकिन उस टाइम sukuna ये सोच रहा होता है शायद इसे भी केंजाकू ने बनाया है। और इतना सोचने के बाद sukuna अपने स्लैश अटैक का यूज करता है yuji इतादोरी पर और फिर वो yuji को अपने प्रवचन भी सुनाता है और वो ये बोलता है कि तुम इंसान इतने कमजोर हो जैसे कि कोई कीड़ा, और उसी तरह अगर कोई तुम्हें प्यार से छू ले तो तुम खुश हो जाते हो, लेकिन मैं तुम्हें कुचल दूंगा। फिर yuji बोलता है तो आजा और मुझे कुचल। तब हम देखते हैं yuji उठ जाता है और वो sukuna के पास जाने लगता है और sukuna भी उसके ऊपर बहुत सारे स्लैश अटैक करता है, जिससे yuji पूरा खून से लथपथ हो जाता है, लेकिन फिर भी वो आगे बढ़ता रहता है। और फिर sukuna कंफ्यूज हालत में ये सोचता है कि ये रुक क्यों नहीं रहा। लेकिन तभी yuji sukuna के मुंह पर एक पंच मारता है। तब sukuna सब कुछ समझ जाता है और वो बोलता है कि इस बॉडी में उसकी पावर कम हो रही है, और वो इसलिए क्योंकि megumi भी अंदर sukuna से लड़ रहा होता है अपनी बॉडी का कंट्रोल वापस पाने के लिए। जब हमें पता पड़ता है कि sukuna की अटैक पावर 10% से भी कम हो गई है, लेकिन sukuna की फिजिक एकदम परफेक्ट है। फिर sukuna yuji को मारने की सोचता है, लेकिन तभी maki आ जाती है और फिर maki sukuna को किक मारती है, लेकिन sukuna उसे ब्लॉक करके yuji के सिर पर एक अटैक करता है। फिर वो maki पे अटैक करने का ट्राई करता है, लेकिन maki उस अटैक को ब्लॉक कर देती है और sukuna के मुंह पर पंच मारती है। फिर sukuna maki को बोरिंग बोलकर बिल्डिंग से बाहर आता है। तभी maki yuji से बोलती है कि हमें sukuna को रोके रखना होगा, भले ही हमें फिर उसे मारना ही क्यों ना पड़े। फिर maki और yuji दोनों मिलकर sukuna पे अटैक करते हैं, लेकिन तब भी sukuna इन दोनों के साथ खेल रहा था। वो कुछ अटैक को अपने ऊपर होने देता है और कुछ अटैक को ब्लॉक कर लेता है और बोलता है इस बॉडी में मेरा पावर डिक्रीज हो रहा है। और तभी sukuna maki के मुंह पर एक पंच मारता है, जिससे maki के मुंह से खून निकल जाता है और वो काफी पीछे जाकर गिरती है। लेकिन तभी maki वापस बैटल में आती है और तभी sukuna अपना आखिरी हमला यूज करता है, फ्रोस्ट क्लैम, जिससे आसपास का सब कुछ तबाह हो जाता है और yuji एंड maki इन सब बिल्डिंग के मलबे के नीचे दब जाते हैं। और फिर रियोमैन sukuna बोलता है मुझे ये नज़ारा बहुत पसंद आया। और बस आज की वीडियो में इतना ही था कि sukuna कैसे yuji की बॉडी से megumi की बॉडी में गया और yuji वर्सेस sukuna की बैटल। और तुम Comment में बताओ कि तुम अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हो। और मिलते हैं एक और औसम वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।